हाफिस सईद की जिसने एक बार फिर भारत और मोदी की खलाफ आग उगला है दुनिया के सबसे खतरनाक आतंग बादियों में गिने जानने वाले जमात दावा की मुख्या हाफिस सईद ने पेशावर में हुए हमले के लिए भारत को जिमदार ठेराते हुए बदला लेनी की बाद भी कई है एक जदसभा में हाफिस सईद ने का है कि हमले के असल मुझ्रिम भारत के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी हैं सईद ने का है कि सब एक बात पर इकठे हो जाए कि साजिश करतां उसे हमें बदला लेना है इंडिया इसका असली जम्दार है हमें पूरे तौर समझते हैं कि इस साज़िश के पीछे इंडिया का हाथ है और हमें उससे बदला ले रहा है आपको बता दे कि पाकस्तान के पेशावर में तहरीक तालीबान पाकस्तान ने आर्मी स्कूल पर हमला कर मंगलवार को 132 बच्चों समेट कुल 148 लोगों की जान ले ली थी हमले की ज समलावरों को पकड़ने के लिए अफगानिस्तान से मदद की अपील की है कल पाकिस्तानी करमचारी अफगानिस्तान गए थे जहां पर उन्होंने तालीबानी नेताओं की धर पकड़ के लिए अफगानिस्तान से मदद की अपील की ख़बरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर ख़बरों के साथ बने रहें राद दिन हम दिखेंगे यूबरों के साथ